यह किसी भी वन डे फाइनल किसी भी इवेंट के वन डे फाइनल का लोईस्ट हो रहे है जो पचास रन पर आउट किया है इसको कैसा देखते हैं क्या हमें तो लग रहा था इंडिया फेवरिट है लेकिन ऐसा रिजल्ट तो नहीं सोचा था देखें जो टॉक टीम है नंबर व पास वर्ल्ल किलास बोलर है एक सो चालिस के बोलर है तो था जब सिराज को मिडाउन पर चौका लगा अब भागता वगया सब हस रहे थे मैं आपको कैमरा लगा तो कोली भी हसा है सब हस रहे लेकिन उसमें आप एक इस डिये टेक भी ले सकते हैं कि उस सिच्वेशन पे जह और वालगा यह इंगलिश कंडिशन में बालिंग और यह सबसंदर के और यह चैला किया और आför आउनिया अश्डा पर चाप Jelly और ऑनी अगया इस जिस दुदिध आर still उन्हें catch पूरा है, spinning attack पूरा है, spin attack में देखें, फॉरन इन वाशिंग्टन संदर को ले आए, आक्षर पटेर की जगा, तो कुप्तानी रोचरमा की इंप्रूब वी, धेर दो साव से गुमा हुआ रोचरमा अभी प्रेजन्ट है, आपके लिए, बिल्कुल देखें, पाकिस्तान यहा कि उसके खिलाफ आपके बॉलिंग लाइन अप ने किया किया, अगर आप कहते हैं कि हमारे दो बॉलर नहीं थे, तो मैं गहता हूं कि उनके पास भी कोई बहुत आउस्टेंडिंग बॉलिंग नहीं थी बस सही है, उनके दो चार में बॉलर इवेंट में थे, पाकिस्तान की बॉलिंग जो है, आप उसका मुकाबला करें, तो फिर उन्होंने 252 रंस चेस कर लिये, जहां पर सारी बाते हैं कि इस ग्राउंड का अगर मैं गलत नहीं हूं, एवरीज स्कोर 226 ताना, वो तो 252 बना के चलेगे, तो लंगा फिक्रिया यह नहीं है, कि इनके साथ क्या हु कि इस चीम को उन्होंने हवा में उड़ा कर लिया, उस चीम ने हमें इवन तबाइब कर दिया, यह एक पर इस पर एक क्वेस्टन है, कि हमारी इतनी गुरी परफॉरमस थी, एक सब यही कह रहे थी, इंडिया पाकिस्तान फाइनल होगा, तो इतनी हमने खराब क्रिक्ट के कि स्री लंका हमारी जगा फाइनल में है, और यह वन साइडिड मैच नजर आ रहा है, बिलकुल आप देखें, वर्ड दियें डिसक्राइब के लिए, किस से इसको डिसक्राइब करें, किस तरह बैक करें, यह जो हम एक बात करें थी, जिस सोच है आपको चेंज करनी है, ठीक यह बदली है, पिसले 5-6 साल में अगर हमने देखा, तो उसमें विराट कोली का बहुत बड़ा हाथ रहा है, जिस तरह उन्हें ने फाइट करके, फाइट करके, खड़ा किया टीम को, और उसके बाद ठीक हो आच कैप्टन नहीं है, लेकिन सोच बदली है, तो देखें हम हम माइंसेट बदलेगा, वक्त बहुत कम है, और माइंसेट बदलना बहुत जरूरी है, आप वर्ल्ड कप में जा रहे हैं, यह बार बार हम यह नहीं कह सकते, कि अब यह जैसा खेलेंगे, फिर तो बाद में फैसला होगा, हमें माइंसेट भी तो बदलना है, तो बिलकुल बास बॉलर से पूरी टीम को पीपो के अंदर रखें, मजबूत होके जाएं, स्टॉंग होके जाएं, अगर टीम इडिया से जीतना वहां पे, इस परफॉर्मस पे मेरे खाल से बड़े स्वाल उठेंगे, कैसे त्यारी के साथ जाना, क्या परप्रेशन करनी है, किस पाकिस्तान वाला मैच ले ले ले, सभी मैचों में भारत ने बढ़िया प्रदर्शन किया, भारत जब तक वर्ड कप नहीं जीते का, तब तक विस्व पे अपनी एक मजबूत चाप नहीं छोड़ पाएगा, आप जीत गए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन भारत को पाकिस्तानी मीडिया की अगर हम बात करें दोस्तों, तो हम पर ये चर्चे हो रहे हैं कि हम वर्ल्ड क्लास टीम थे तो भारत ने इतना अच्छी प्रदर्शन कैसे किया, पाकिस्तान में पीशे क्यों रह गई, दोस्तों जाहिर सी बात है कि हम वो देश नहीं है, जो हम हमे जही अंतर होता है, दोस्तों इस वीडियो में पूरा बने रहे हैं और देखिए किस तरह की डिस्केशन हो रहे हैं पाकिस्तानी नीज चनल पे, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक जलूर कीजिए और अगर आप चनल पे पहली बार आया है तो चनल को सुस पाके पांड़ा दे भालिंग की है, उन्हों ने लाइन लेंथ को चेंज निता, यह सबसे बड़ी क्वालिटी होती है, उन्हों ने फिच को इस्तमाल किया, उन्हों बिल्कुल चांस निह लिया कि मैं कोई हवा में जाके यॉर्कर मार के मिल्स बड़ा दूँ, टांक से वो दिखा रहे थे कैमरा में तो 6-7-4 यार्स के दिरम्यान में इस एरिया में बॉलिंग की है और चैलिंज की है उनके बैस्मेन की टेक्निक को जो बुरी तरह एक्सपोज हुए इस पे और यह सब प्रेशर के गेम होता है जैसे आप अंडर प्रेशर आपको जब आप छोटा में लेकर आप यह वो सिमपल चीजे एक बैसमान को जो है आप बालर यह इन्डिया खालाव निखेल रहें आप अपनी स्ट्रेंथ को याद रखे आप अपने प्रोसस को याद रखे तो यह चीजें बार-बार ऐस पहले याद करनी परती है इंडिशल से बात करनी परती है आपके चि Islam कर दीन के मा अपका है Om वो ऑप नहीं कर दीन बॉल हो है वह जो भाग के पीछ गया है और जिसमें वरात कोली वग़ए हुसरे बशिए थे अई वो एड़ार कुली वगएर वे जो इसकी सिटुएशन को देखके कि यार वहां पे ज्याद़ दर बैटिंग विकेट्स ही होती है तो वहां पे अगर हम सिराज के अप्रीकेशन देखते हैं आपको लगता है बाकी जो अपोजिंग टीम्स हैं उनको वरी साइन जरूर हो सकता है कि यार किसी दिन अगर कंडिशन वहरी करेंगी तो सिराज विल कि यार वन परसन जो दिस्मेंटल करके पूरी टीम को वापिस भीज़ देगा बिलकुल आ थिंग इंडिया इतना बड़ा मुल्क है अगर वहां पे कोई सिलेक्ट होके 14-15 में आता है तो उसके पास वो केपिबिलिटी है कि वो किसी भी मैच में परफॉर्म कर सकता है और ज लाइनप में मौहमसः शामी बाहर बाहर बैठे हूं तो यह वह तो वाइस विजह से वह तेनों को बहुत कम मैचे के रहे हैं कि आपके मुम्रह भी खेल रहर ह authors भी कहली और नो की यह से ओर बीजी हो धिनके पहर गी प्रर बावायर बैठा हॉता है इस तरह की दूंदा की प्लेयर्स को रेस्ट भी दे सकते हैं पर आपकी टीम की एफेक्टिवनेस है वह कम नहीं होगी और मैं यही बात मैं बाजी बाजी बाई से पूछूँगा क्यूंकि दिन में आपने इसी बात का तथकरा किया था कि अगर एक यहां पर पांडिया ना खेले तो हो सकता है कि वह बैलनस आउट हो जाए और जहां पर सराज ने च्छे विकेट्स लेके दी वही पर हम हार्तिक आप्लिकेशन देखते हैं तो हार्तिक आतर गए हैं उनने राइट एडियास हिट की हैं तीन विकेट्स लेके दिया और उनना का भाई अस्वाम अलेकुम एशिया कप हमारा हु पाकिसान को टी 20 था पाकिसान को बाउंसर पर आउट किया और सबसे तेज बाउंसर यही कर रहा था अर्दिक पंडिया तो उसकी बॉलिंग जब जब है इंडिया की टीम के साथ तो उनका उनको मसला नहीं है जब उसकी बॉलिंग जाती है तो फिर वो सोचना शुरू हो ज कोशिश करते हैं कि बैटिंग डीप जाए लेगे